हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि कैसे आप पता कर सकते हैं कि जो गिरावट है वो रुकने वाला है, यानी डाउनफॉल मूव कब रुकेगा वो हम कैसे पता कर सकते हैं, वो हम इस वीडियो में सीखने जा रहे हैं। यानी यहाँ पे हम बॉटम फॉर्मेशन फाइंड करने की कोशिश करेंगे और मैक्सिमम लोग गलती इसी में करते हैं कि वो सही टाइम पे बॉटम फॉर्मेशन को आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं। यहाँ पे हम बॉटम फॉर्मेशन को आइडेंटिफाई भी करेंगे और एट द सेम टाइम जो पावर का ट्रांसफर हो रहा है, जहाँ पे आपके सेलर्स में मजबूती दिख रहा है, एट द सेम टाइम वहाँ पे हम देखेंगे कि बायर्स में मजबूती आना चाहिए, यानी बायर्स में स्ट्रेंथ आना चाहिए। फिर हम वहाँ पे अपना ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करके सही टाइम पे मार्केट में एंट्री करके हम प्रॉफिट बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि कैसे हम ये पता करें कि गिरावट कब रुकने वाला है। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका कोटक महिंद्रा बैंक का डेली चार्ट है। तो अगर आप बॉटम फॉर्मेशन आइडेंटिफाई कर रहे हैं या फिर REVERSAL आइडेंटिफाई कर रहे हैं तो उसके लिए हमें कैंडल में मैच्योरिटी चाहिए होगा और इसी के लिए हम यहाँ पे डेली चार्ट का ही इस्तेमाल करेंगे। यानी कोई अगर आप क्रूशियल चीज चार्ट पे देख रहे हैं तो वहाँ पे कैंडल में मैच्योरिटी होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, इसलिए यहाँ पे हम डेली चार्ट में इन सब चीज़ को देखेंगे। बाकी आप इंप्लीमेंटेशन के लिए कहाँ पे आपको एंट्री लेना, उसके लिए आप चाहो तो 5 मिनट 15 मिनट या फिर डिफरेंट टाइम फ्रेम वाला चार्ट इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन अगर आप सीरियस एनालिसिस कर रहे हैं तो उसके लिए हमें डेली चार्ट को ही प्रेफर करना पड़ेगा। इसलिए यहाँ पे हम, यहाँ पे हम बॉटम फॉर्मेशन आइडेंटिफाई करें, इसलिए यहाँ पे हम डेली चार्ट का ही इस्तेमाल करेंगे। बाकी इसके बेसिस पे आप चाहो तो इंट्राडे, पोजिशनल ट्रेडिंग, सारे ट्रेडिंग आप कर सकते हैं। स्विंग ट्रेडिंग, इवन ऑप्शंस में भी ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं बेस्ड ऑन दिस टेक्निक. अब यहाँ पे टेक्निक क्या है, सबसे पहले हमें क्या फाइंड करना होगा, सबसे पहले हमें एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल आइडेंटिफाई करना होगा। उसके बाद दूसरा पॉइंट हमें क्या देखना है कि सपोर्ट लेवल के करीब को एक हमें पॉजिटिव पैटर्न दिखना चाहिए। तीसरा पॉइंट, यहाँ पे हमने एक इंडिकेटर यूज किया जिसका नाम है एमएफआई, यानी मनी फ्लो इंडेक्स इंडिकेटर का हमने इस्तेमाल किया है। तो एमएफआई की तरफ से भी हमें पॉजिटिव संकेत मिलना चाहिए, तभी हम यहाँ पे बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। यानी यहाँ पे हम बॉटम फॉर्मेशन को पता कर लेंगे कि ये बॉटम फॉर्मेशन बन चुका है, यहाँ पे गिरावट अब और नहीं देखने को मिलेगा और उसके बाद हम बाई साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं। ये तीन पॉइंट अगर सेटिस्फाई हो गया तभी हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे, तभी हम मानेंगे कि गिरावट रुकने वाला, यहाँ पे बॉटम फॉर्मेशन हो गया, अदरवाइज यहाँ पे हम बॉटम फॉर्मेशन नहीं मानेंगे। तो यहाँ पे हम एग्जाम्पल देखते हैं।
सपोज दैट प्राइस आपका ऊपर गया, यहाँ से नीचे गिर रहा, तो यहाँ पे हमने सपोर्ट लेवल फाइंड किया, तो देख सकते हैं एक सपोर्ट लेवल हमें यहाँ पे देखने को मिला जिसको हम S1 से डिनोट कर देते हैं। दूसरा सपोर्ट लेवल हमें इस लेवल के आसपास देखने को मिला S2 है। तीसरा सपोर्ट लेवल इस लेवल के आसपास देखने को मिला है, ये हमारा हो गया S3। यानी यहाँ पे हमारे पास तीन सपोर्ट लेवल है और काफी हद तक चांसेस है कि इन्हीं तीन में से किसी सपोर्ट लेवल के आसपास से प्राइस आपका REVERSAL दिखा सकता है, यानी जो गिरावट है वो इन्हीं तीन में से किसी एक लेवल के आसपास रुकता हुआ दिख सकता है। तो कहां पे रुकेगा हमें नहीं पता है। हम हर एक सपोर्ट लेवल पे अपना जो तीन पॉइंट हमने मार्क किया है उस तीन पॉइंट को सेटिस्फाई करवा के देखेंगे। जहां पे भी सेटिस्फाई हुआ वहां पे हम मान के चलेंगे कि गिरावट यहां पे रुकने वाला है और यहां से फिर हमें REVERSAL देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हम सपोर्ट वन की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपका सपोर्ट लेवल यानी पहला हमें एक सपोर्ट लेवल चाहिए था स्ट्रॉन्ग वाला, वो मिल गया। दूसरा पॉइंट हमें यहाँ पे एक पॉजिटिव पैटर्न चाहिए था। अब अगर आप देखें तो यहाँ पे आपका ग्रीन कैंडल बना, लेकिन एक कोई जो पॉजिटिव पैटर्न हमें चाहिए था उस तरह का हमें नहीं देखने को मिल रहा। और एक और चीज हुआ है, ये आपका अच्छा खासा रेड कैंडल है, अगर इसके हाई को ब्रेक करता है तो यहाँ पे हमें बायर्स में थोड़ा सा स्ट्रेंथ भी देखने को मिलता है, लेकिन उस रेड कैंडल के हाई को भी ब्रेक करके ऊपर क्लोजिंग नहीं दिया, यानी दूसरा पॉइंट यहाँ पे हमारा सेटिस्फाई नहीं हुआ। तीसरा पॉइंट हम आएंगे एमएफआई पे, क्या यहाँ पे हमें कोई पॉजिटिव इंडिकेशन मिला, बायर्स में स्ट्रेंथ देखने को मिला है? अगर हम यहाँ पे इन सारे कैंडल के ऊपर बात करें तो ऐसा कोई हमें स्ट्रेंथ बायर्स में देखने को नहीं मिला बेस्ड ऑन एमएफआई। अगर इस लाइन को, ये जो हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया इस पॉइंट को ज्वाइन करते हुए और इस पॉइंट को ज्वाइन करते हुए, इसको अगर ब्रेक करके ऊपर निकल जाता तो हमें एमएफआई की तरफ से इंडिकेशंस मिलता, लेकिन वैसा होता हुआ नहीं दिखा। यानी एमएफआई भी यहाँ पे हमें बाय सिग्नल नहीं दिया, यानी एमएफआई भी हमें यहाँ पे ये नहीं बता रहा है कि यहाँ पे बॉटम फॉर्मेशन हो गया, यानी गिरावट यहाँ पे रुकेगा। मतलब यहाँ पे हम क्या कंक्लूजन पे आएंगे, जो डाउनफॉल मूव है वो हमें आगे भी कंटिन्यू देखने को मिलेगा, यहाँ पे डाउनफॉल मोमेंटम रुकता हुआ नहीं दिखेगा। और अगर यहाँ से बाई चांस प्राइस ऊपर जाता है तो यहाँ पे हम कोई बाई पोजीशंस इनिशिएट नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पे हम बाई करेंगे तो हम आसानी से TRAP में फंस सकते हैं, इसलिए यहाँ पे हम एंट्री नहीं लेंगे। और देखिए हमने जो एनालिसिस किया वो सही साबित हुआ, प्राइस थोड़ा बहुत ऊपर गया, फिर से गिरना स्टार्ट किया। अब अगला जो हमारा सपोर्ट लेवल है ये हमारा है सपोर्ट टू। यहाँ पे प्राइस आया है और यहाँ पे प्राइस आने के बाद थोड़ा सा रुका है और उसके बाद इन दो कैंडल पे अगर हम फोकस करें तो यहाँ पे आपका एक ये पियर्सिंग पैटर्न का भी फॉर्मेशन करता हुआ दिखा, यानी पहला एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल आइडेंटिफाई कर लिया, दूसरा यहाँ पे एक पॉजिटिव पैटर्न भी हमें देखने को मिल गया, पियर्सिंग पैटर्न, जो कि एक पॉजिटिव पैटर्न माना जाता है और ये सपोर्ट लेवल के करीब बना है, यानी यहाँ पे हमें क्या दिख रहा है कि बायर्स में स्ट्रेंथ वापस लौटा है। मतलब इस पॉइंट, इस पॉइंट, इस पॉइंट पे जो सेलर्स थे वो यहाँ पे हमें काफी हद तक स्ट्रांग दिख रहे हैं, लेकिन ये कैंडल बनने के बाद क्या हुआ, जो यहाँ पे सेलर्स हैं वो थोड़े से अब हमें कमजोर दिखने लग गए और जो बायर्स हैं वो यहाँ पे अब हमें स्ट्रॉन्ग दिखने लग गए। मतलब यहाँ पे सिस्टमैटिक तरीके से पावर का ट्रांसफर हो रहा फ्रॉम सेलर्स टू बायर्स, और यही चीज हमें आइडेंटिफाई करना है कि सिस्टमैटिक तरीके से पावर का ट्रांसफर होना चाहिए फ्रॉम सेलर्स टू बायर्स, और वही इंडिकेशन देता है कि यहाँ पे जो गिरावट है वो रुकने वाला, यानी इसके बाद और ज़्यादा गिरावट देखने को नहीं मिलेगा, इसके चांसेस हमें देखने को मिल रहे हैं। उसके बाद इन सारे ग्रुप ऑफ कैंडल के हाई को मार्क कर लेंगे, जैसे इसके ऊपर निकलेगा हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे, और इन द मीन टाइम हम देखेंगे क्या हमारा तीसरा पॉइंट एमएफआई भी यहाँ पे बाय इंडिकेशंस दे रहा है या नहीं दे रहा। अगर हम थर्ड पॉइंट के ऊपर बात करें तो देख सकते हैं एमएफआई के इस पॉइंट, इस पॉइंट और इस पॉइंट को ज्वाइन करते हुए ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया और लो को भी ज्वाइन करते हुए ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया। तो जो कैंडल पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री ले रहे हैं वहां पे देख सकते हैं एमएफआई ऑलरेडी ब्रेकआउट का इंडिकेशन दे दिया, यानी हमें तीनों पॉइंट बता रहा है कि यहाँ पे आपका बॉटम फॉर्मेशन हो गया, जो गिरावट है वो रुक चुका है, अब यहाँ पे बाई साइड की तरफ एंट्री ले सकते हो। तो हम यहीं पे बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे, ये पॉइंट हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। फिर हमारा ये जो प्रीवियस सपोर्ट लेवल था जो कि ब्रेक होते ही किस में कन्वर्ट हो गया, रेजिस्टेंस में कन्वर्ट हो गया, तो ये हमारे लिए टारगेट प्राइस बनेगा और इस टारगेट प्राइस को हिट किया, बायर्स कमजोर हुए, तो यहीं पे हम क्या करेंगे, अपना प्रॉफिट बुक करके निकल लेंगे, मार्केट से एग्जिट कर लेंगे, यानी यहाँ पे हम प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। तो देखिए किस तरीके से हमने सिस्टमैटिक तरीके से पहले सपोर्ट लेवल को चेक किया तो वो सारा पॉइंट सेटिस्फाई नहीं किया, दूसरा सपोर्ट लेवल हमारा सारा पॉइंट सेटिस्फाई किया, तो यहाँ पे हमें जो गिरावट है वो रुकता हुआ दिखा और यहाँ से फिर हम बाई साइड की तरफ एंट्री करके अच्छा खासा प्रॉफिट बना लिए। अब हमारे पास एक और सपोर्ट लेवल है, तीसरा सपोर्ट लेवल, देखते हैं क्या प्राइस इसके करीब आया है या नहीं आया। फिर प्राइस आपका इसी के आसपास घूमता रहा, फिर नीचे आया, फिर आपका तीसरे सपोर्ट के करीब आया। तो जब हमने यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे हमने देखा तो हमारे लिए ये भी एक सपोर्ट लेवल था, लेकिन इसको आसानी से ब्रेक करके नीचे आ गया। तो अब ये सपोर्ट लेवल हमारे लिए क्रूशियल नहीं रह गया। अब हमारे सामने एक और सपोर्ट लेवल बच रहा था उससे पहले, अब यहाँ पे प्राइस आपका आता हुआ दिखा, यानी सपोर्ट लेवल पे आ गया प्राइस, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या, कोई पॉजिटिव पैटर्न बना है। यहाँ पे अगर आप इन दोनों कैंडल पे फोकस करें तो थोड़ा सा मैं इसको जूम कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आएगा कि कौन सा कैंडल स्टिक पैटर्न यहाँ पे बनता हुआ दिखा है। तो यहाँ पे अगर आप गौर से देखें तो क्या बना आपका, बुलिश इनगल्फिंग कैंडल का फॉर्मेशन होता हुआ हमें दिखा है, जो कि एक जबरदस्त क्या है, पॉजिटिव पैटर्न माना जाता है। यानी पहला पॉइंट एक क्रूशियल सपोर्ट लेवल है, दूसरा कोई पॉजिटिव पैटर्न बना, तीसरा क्या एमएफआई इंडिकेशन दे रहा है। अगर आप एमएफआई के डाइवर्जेंस को देखो तो देख सकते हो इसका डाइवर्जेंस ऊपर साइड की तरफ है, यानी पहले से ही बता रहा है कि बायर्स में स्ट्रेंथ बना हुआ है और बायर्स में स्ट्रेंथ है, यानी स्ट्रेंथ के साथ यहाँ पे बॉटम फॉर्मेशन को रुका है, दैट मीन्स टू यहाँ पे बॉटम फॉर्मेशन में फुल स्टॉप लग गया, रुकता हुआ देखा, और इसके बेसिस पे हम REVERSAL को प्ले कर सकते हैं। इस लेवल के आसपास हम अपना एंट्री ले सकते हैं बाई साइड की तरफ, ये पॉइंट हमारा एसएल बन जाएगा। फिर हम इस टारगेट प्राइस के लिए और ग्रेजुअल जो भी प्रीवियस स्विंग हाई है, स्विंग लो, उसके बेसिस पे अपना टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं। अच्छा खासा प्रॉफिट हमें मिलता हुआ दिख जाएगा। तो जो तीन पॉइंट है, क्रूशियल सपोर्ट लेवल फाइंड करना, वहाँ पे कोई पॉजिटिव पैटर्न बनना चाहिए, एमएफआई की तरफ से क्लियरेंस मिलना चाहिए, फिर हमारा जो गिरावट है वो रुकता हुआ दिख जाएगा। यहाँ पे हम डिफरेंट एग्जाम्पल लेते हैं, देख सकते हैं आगे श्री सीमेंट लिमिटेड के डेली चार्ट पे। अब यहाँ पे देखिए हमें वही चीज आइडेंटिफाई करना सपोर्ट लेवल, तो हमने देखा तो एक ये सपोर्ट लेवल बनता हुआ दिखा। उसके बाद अगर हम बात करें, थोड़ा सा अगर हम पीछे जाए तो देख सकते हैं कि यहाँ पे भी हमें एक सपोर्ट लेवल बनता हुआ दिख रहा है, तो ये भी हमारे लिए सपोर्ट लेवल का फॉर्मेशन कर लिया। तो हमने देख लिया कि दोनों हमारे लिए सपोर्ट लेवल है। अब हमें क्या फाइंड करना है कि सपोर्ट लेवल के करीब कोई एक पॉजिटिव पैटर्न हमें दिखना चाहिए। तो प्राइस देखिए आपका नीचे गिरना स्टार्ट किया, यानी इस लेवल के आसपास हम उम्मीद कर सकते हैं कि गिरावट रुक सकता है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे थोड़ा बहुत ऊपर गया लेकिन उस तरह सा नहीं आया, फिर प्राइस आपका नीचे गिरना कंटिन्यू किया। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका एक पियर्सिंग पैटर्न का फॉर्मेशन भी किया, यानी एक पॉजिटिव पैटर्न का भी फॉर्मेशन किया, यानी पहला पॉइंट तो सेटिस्फाई था, दूसरा पॉइंट भी सेटिस्फाई हो गया। उसके बाद इस कैंडल के हाई को भी ब्रेक करके ऊपर निकला, यानी काफी हद तक कैंडल्स में भी स्ट्रेंथ देखने को मिल रहा है। उसके बाद अगर हम बात करें एमएफआई की तरफ से क्लियरेंस मिला है या नहीं मिला, तो देख सकते हैं एमएफआई भी अगर हम इस कैंडल पे बात करें तो यहाँ पे हमें क्लियर कट ब्रेकआउट का इंडिकेशंस मिल गया, यानी सारा यहाँ पे हमें बता रहा है कि क्या हो गया, बॉटम फॉर्मेशन जो है वो रुकने वाला, यानी बॉटम फॉर्मेशन हो गया, प्राइस जो नीचे गिर रहा था वो गिरावट रुकने वाला। तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे इस लेवल के आसपास, और ये पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। फिर प्राइस नीचे आया और यहाँ पे हमारा एसएल को हिट कर दिया है। तो कई बार यहाँ पे हमारा एसएल हिट होता हुआ दिखेगा, छोटा-छोटा हमारा एसएल हिट होगा, लेकिन आपको प्रॉफिट यहाँ पे काफी बड़ा मिलता हुआ दिखेगा, क्योंकि जब भी हम सही मायने में बॉटम फॉर्मेशन को आइडेंटिफाई कर लेंगे तो उस प्राइस से जितना गिरावट दिखा है उसका लगभग आपका 30 से 50% का रिकवरी हमें डेफिनेटली देखने को मिल जाएगा। उसके बाद ये सपोर्ट लेवल हमारे लिए काम नहीं किया, फिर उसके नीचे भी एक सपोर्ट लेवल, यानी यहाँ से प्राइस आपका और नीचे गिरना स्टार्ट किया। अब यहाँ पे हमारे सामने एक और सपोर्ट लेवल है, सपोर्ट नंबर 2, वहां पे प्राइस आया और यहाँ पे भी आपका सेम पैटर्न पियर्सिंग पैटर्न का फॉर्मेशन किया है। और यहाँ पे भी अगर एमएफआई की बात करें तो यहाँ पे भी हमें क्लियरेंस मिल गया और एमएफआई का क्लियरेंस थोड़ा सा पहले ही मिल गया, हमें इसी कैंडल के आसपास मिल गया। फिर भी हम थोड़ा सा वेट करेंगे, इस कैंडल के हाई को निकलने देंगे, यानी यहाँ पे हम जो वेट करेंगे इस कैंडल के हाई के ऊपर वेट करेंगे, यहाँ पे ऊपर निकला तो हम इसके आसपास अपना एसएल लगा के यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री ले लेंगे। फर्स्ट टारगेट प्राइस हम इसके करीब रखेंगे, जिसको ये आसानी से हिट कर दिया है। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो हमारा टारगेट काफ़ी बिग है और एसएल काफ़ी छोटा सा, यानी अगर हम रिस्क और रिवॉर्ड की बात करें तो वो भी काफ़ी हद तक हमारे फेवर में ही आता हुआ दिख रहा है। तो इसके बेसिस पे भी यहाँ पे हम ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं और देख सकते हैं ऑल द वे प्राइस आपका अच्छा खासा अपसाइड मूव दिखा है। तो आप जो भी टारगेट यहाँ पे सेट करोगे सारा टारगेट हिट होता हुआ दिखेगा।
तो इस तरीके से यहाँ पे आप पता कर सकते हैं जो गिरावट है, जो डाउनफॉल मूव है, वो कहाँ पे रुकता हुआ दिखेगा और जहाँ पे रुकने के चांसेस है वहाँ पे हम पॉजिटिव स्ट्रेंथ खोजेंगे, मिलेगा तो हम एमएफआई की तरफ से और कंफर्मेशन नहीं, कंफर्मेशन मिलेगा तो हम बाई साइड की तरफ प्ले करेंगे, यानी हम ब्रेकआउट के लिए जाएंगे। कई बार स्टॉप लॉस भी हिट होगा, लेकिन इस टेक्निक से अगर आप ट्रेड करेंगे तो 70% के करीब आपको एक्यूरेसी लेवल आसानी से मिलता हुआ दिख जाएगा। बाकी अगर आपको इस तरह का टेक्निकल एनालिसिस और ट्रेडिंग स्ट्रेटजी सीखना है तो हमने एक अलग सा कोर्स डिजाइन किया, आप हमारा कोर्स को इनरोल कर सकते हो। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप equity2commodity को डाउनलोड करना होगा, जो कि आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, नहीं तो आपको उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वहां पे हमने फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में भी बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक बताया है और स्टॉक मार्केट के बारे में भी बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक बताया है। और वहां पे हमने कोर्स को इस तरीके से डिजाइन किया है कि वहां पे आप एज अ कैरियर के रूप में भी स्टॉक मार्केट को यूज कर सकते हो, आप एज अ इंडिपेंडेंट ट्रेडर काम कर सकते हो, खुद से अपना ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हो। तो आप एक बार आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके जरूर कोर्स पे विजिट कीजिए, पसंद आता है तो आप इनरोल कर सकते हैं। कुछ भी डाउट या फिर क्वेरीज हो तो आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। सो, ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करके इनकरेज कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, ताकि जब भी हम इस तरह के वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।